तो हम बात कर रहे थे शनि की महादशा के बारे में। वृषभ लगन में जब आपका शनि विभिन्न भावों में स्थित हो तो महादशा के आने पर आपको किस प्रकार के रिजल्ट मिल सकते हैं। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं, अगर आपका वृषभ लगन में शनि पंचम भाव में बैठा है तो शनि की महादशा आ जाने पर आपको किस प्रकार के परिणाम शनि दे सकते हैं। देखिए, पंचम भाव जो आपका है वृषभ लगन में, वो छह नंबर राशि यानी कन्या राशि है और कन्या राशि शनि के लिए अपने मित्र बुध की राशि है। ऐसे में आपके चार्ट में अब बुध का स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। इसके अलावा अगर आपका लग्नेश मजबूत हो, लग्नेश का संबंध अगर शनि से हो तो ये और भी अच्छी बात होगी। देखिए, शनि का आपके फिफ्थ हाउस में होना और अपनी महादशा के दौरान शनि का ये दिखाता है कि आप अपनी संतान को लेकर बहुत ही ज़्यादा केयरफुल रहेंगे, अब अपनी अर्निंग्स को लेके बहुत ज़्यादा अनसिक्योर फील करेंगे। इसके अलावा आपको शुरुआत में जब शनि की दशा स्टार्ट होती है उस समय प्रॉपर तरीके से किसी भी चीज़ के लिए प्लान करना मुश्किल होगा, लेकिन धीरे-धीरे आप अपने माइंड से काफ़ी स्टेबल होते जाएंगे। अब जो इनसिक्योरिटी फील कर रहे थे वो आप में नहीं रहेगी। ऐसे में आप एक प्रबलता के साथ या एक स्ट्रॉन्ग डिसीजन के साथ आगे बढ़ सकते हो। शनि का पंचम भाव में होना लव लाइफ के लिए अच्छा नहीं है। संतान के साथ थोड़ा बहुत मनमुटाव करवा सकता है और आपको देखा जाए तो लव लाइफ को लेके बहुत ज़्यादा सेटिस्फेक्शन नहीं रहेगा शनि की दशा के दौरान। इसके अलावा आप कभी-कभी अपनी काबिलियत को ठीक से नहीं जान पाएंगे या काबिलियत को ठीक से पहचान नहीं पाएंगे। इस वजह से आपके बहुत सारे निर्णय ऐसे हो सकते हैं जो आपके जिद से लिए हुए हो सकते हैं, या आपने अपने किसी भी बात पे भरोसा नहीं किया, काबिलियत पे भरोसा नहीं किया और इन सबको दरकिनार करके लिए गए निर्णय हो सकते हैं। ऐसे में जातक अगर शुरुआती एज में है तो उसकी एजुकेशन काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है। तो यहाँ पे एक जो शनि की स्थिति है उसकी वजह से आपके सीखने की प्रवृत्ति, आपकी याददाश्त, आपकी अ, सोचने की क्षमता या विश्लेषण करने की क्षमता, इन सबको शनि प्रभावित करने वाले हैं। इसके अलावा आपको इन्वेस्टमेंट करने से नुकसान दे सकता है ऐसा शनि। अब देखा जाए तो शनि पंचम भाव में है। पंचम भाव में हम जो भी विचार करते हैं, हम जो भी निर्णय लेते हैं या जिस भी प्रकार से हमारा थॉट प्रोसेस रहता है, इन सब का पंचम भाव है। तो देखा जाए तो इस प्रकार का शनि आपको महादशा के स्टार्टिंग में काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव फील करवाएगा कभी-कभी, और एक्चुअल में शनि आपका टेस्ट लेता है। इस प्रकार का शनि आपकी मार्ग में आने वाली सभी बाधाओं को दूर करेगा, चाहे वो अपने करियर को लेकर बाधाएं हों, चाहे आपकी अर्निंग्स को लेकर बाधाएं हों। लेकिन वास्तव में ऐसा शनि आपको काफ़ी स्ट्रांग बनाएगा धीरे-धीरे और आपको रियलिटी से अवगत करवाएगा। इसके अलावा आपके डिसीजन का, आपके माइंड की जो थिंकिंग है, आपका जो थॉट प्रोसेस है, उसका कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंस आपके लिए है, ये सब आपको शनि फील करवाने वाले हैं। इसके अलावा शनि पंचम भाव में है तो आपका पार्टनरशिप डिस्टर्ब हो सकता है, आपको बहुत ज़्यादा धन अर्जित नहीं होगा, बहुत ज़्यादा कठिनाई होगी, निर्णय लेने को लेकर बहुत कठिनाई होगी। और उसके बाद जब आप फाइनल प्लान करते किसी काम के लिए तो आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में नहीं नजर आएंगे।
शनि की ये स्थिति की वजह से अक्सर आपको मानसिक तनाव, चिंता, बेचैनी का सामना करना पड़ सकता है। हालाँकि शनि के होने की वजह से आप थोड़े रिजिड रहेंगे और काफ़ी मेहनती भी होंगे, लेकिन मेहनत का आपको पूरा पूरा फल नहीं मिलेगा। अगर बुध से शनि का संबंध हो तो ऐसे में कुछ हद तक चांसेस हैं कि आपका जो विश्लेषण होगा, आपके जो निर्णय होंगे काफ़ी सटीक होंगे, लेकिन कभी-कभी आप बहुत ज़्यादा देरी कर देंगे, इस वजह से आपको जो लाभ मिलना चाहिए था वास्तव में वो नहीं मिल पाएगा। शनि की ये स्थिति की वजह से अक्सर आप फ्रस्ट्रेटेड रहेंगे, आप बहुत तेज़ी से काम करने के बारे में सोचेंगे, बहुत जल्दी सूचनाओं का कलेक्शन या किसी भी प्रकार के कम्युनिकेशन से रिलेटेड काम कर रहे हैं तो वहाँ पे काफ़ी तेज़ी से काम करने को देखेंगे। ऐसे में शनि एक डिले वाली स्थिति यहाँ डालते हैं और उस वजह से आपके कार्यों में काफ़ी ज़्यादा डिले हो सकता है। अब हम अगर शनि की दृष्टियों की बात करें तो सबसे पहले शनि आपके सातवें भाव को देखते हैं। सातवां भाव जहां वृश्चिक राशि है, मंगल की राशि है, ऐसे में आपको शनि यहाँ उतने अच्छे रिजल्ट नहीं दे पाते। आपके जीवन साथी के साथ अक्सर आपके मतभेद देखने को मिलते हैं, आपके जीवन साथी के साथ आपकी थिंकिंग मैच नहीं करती शनि की दशा के दौरान। इसके अलावा आपका बिजनेस हो तो बिजनेस में उतार चढ़ाव काफ़ी ज़्यादा आ जाएंगे, आपको बिजनेस को हैंडल करना काफ़ी मुश्किल होगा। शनि का एस्पेक्ट जो सेवन्थ हाउस पर है, इसकी वजह से किसी भी प्रकार के प्लान, बिजनेस प्लान या लोगों के साथ मिलते जुलते समय थोड़ा सा आप साई फील कर सकते हो। इसके अलावा आपका कोई भी जो प्लान है आपके सेवन्थ हाउस से रिलेटेड वो ठीक से काम नहीं करेगा। ऐसे में आपको चिंता और बेचैनी का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही साथ शनि का सप्तम भाव पर एस्पेक्ट होने की वजह से शनि की दशा से पहले अगर आपका मैरिज नहीं हुआ है तो शनि की दशा में आप बहुत ज़्यादा समय ले सकते हो अपने पार्टनर को चूज करने के लिए। इस प्रकार का शनि अक्सर आपको पार्टनरशिप में अच्छे रिजल्ट नहीं देगा। आप अपने खुद के बल पे, अपनी खुद की मेहनत से अगर कुछ करते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। साथ ही सप्तम भाव आपकी खुद की पब्लिक इमेज का है। ऐसे में शनि जब सप्तम भाव को देख रहे हैं तो आपके लिए थोड़ी सी इस बात की प्रबल संभावना बन जाती है कि आपको लोग काफ़ी मान सम्मान देंगे, आपकी काबिलियत पर कोई भी डाउट नहीं करेगा, आपको काफ़ी लोग अप्रिसिएट करेंगे। इस वजह से आप थोड़े मोटिवेटेड भी रहेंगे। शनि का सेवन्थ हाउस को देखना आपकी पब्लिक इमेज को काफ़ी ज़्यादा सीरियस बना देगा। आप ज़्यादातर लोगों के बीच जाना, लोगों से बात करना पसंद नहीं करेंगे। आप अपने आप से बात ज़्यादा करेंगे, अपने आप पे फोकस ज़्यादा करेंगे। उसके बाद शनि का एस्पेक्ट रहेगा आपके इलेवेंथ हाउस पर। इलेवेंथ हाउस पर जो एस्पेक्ट है इसकी वजह से आप कभी-कभी अपना पैसा खो देंगे, आप अपने धन को अच्छे से मैनेज नहीं कर पाएंगे। शनि की दशा के दौरान आपको अर्निंग में काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टी आएगी, आप पर्याप्त पैसा नहीं कमा पाएंगे। जो भी पैसा होगा आपके क्षमताओं के अनुसार नहीं होगा, आपकी काबिलियत के अनुसार नहीं होगा। अगर आप जॉब वगैरह करते हैं तो ऐसे में आपको प्रमोशन वगैरह नहीं मिलेगा, आपको बहुत सारे ऐसे कार्य जिनमें काफ़ी डिले का सामना करना पड़ेगा। साथ ही ऐसा हो सकता है कि आपका जो पैसा है, आपका जो धन है वो कहीं ना कहीं फंस जाए, आपने कहीं गलत जगह इन्वेस्ट कर दिया या किसी को दे दिया, जिसकी वजह से आपको धन का नुकसान तक हो सकता है।
तो शनि का आपके नेटवर्क सर्कल को देखना कुछ हद तक आपको लोगों से मान सम्मान दिला सकता है, लोगों से अप्रिशिएशन दिलवा सकता है। लेकिन यहाँ पर आप अगर धन का खर्चा करते हैं दूसरे लोगों के ऊपर या दूसरे लोगों को उधार दे देते हैं तो वो पैसा आपका शनि की दशा के दौरान भी और उसके बाद भी वापस लौट कर नहीं आएगा। इसके अलावा ऐसा शनि आपके डिसीजन जो आप लेंगे वो डिसीजन काफ़ी न्यायप्रिय डिसीजन होंगे, लोगों के फेवर में होंगे, आपके भी फेवर में होंगे, लेकिन आप किसी का बुरा कभी नहीं करेंगे। इसके अलावा आप बहुत तेज़ी से सोचने की कोशिश करेंगे, अपने निर्णयों में कड़े रहेंगे, साथ ही साथ आप कभी बहुत ज़्यादा जिद्दी नज़र आ सकते हो, इससे आपके रिलेशनशिप डिस्टर्ब हो सकते हैं। साथ ही इस प्रकार से शनि जब इलेवंथ हाउस को देख रहे हो तो ऐसे में आपके इस बात के भी प्रबल चांसेस हैं कि आप बहुत लोगों से कनेक्ट होने का प्रयास नहीं करेंगे, सिर्फ आप अपने मतलब के लिए या अपने काम निकालने के लिए ही लोगों से कनेक्टेड रहेंगे। साथ ही साथ आपके कुछ अच्छे फ्रेंड्स ज़रूर हो सकते हैं शनि की दशा के दौरान जो आपको काफ़ी सपोर्ट देंगे। इसके अलावा मेन बात आती है आपके इमोशनल सपोर्ट की या आपके इमोशंस की। तो यहाँ शनि इमोशंस को थोड़ा बैडली प्रभावित करते हैं, ऐसे में आप में बहुत ज़्यादा भावुकता नहीं रहेगी, बहुत ज़्यादा फालतू के इमोशंस नहीं रहेंगे, आप थोड़ा प्रैक्टिकल ज़्यादा रहेंगे। उसके बाद शनि देखते हैं आपके सेकंड हाउस को। सेकंड हाउस जहां मिथुन राशि है, मिथुन राशि होने की वजह से अब क्योंकि बुध की राशि में ही यहाँ शनि आपके विराजमान है पंचम में, और वो सेकंड हाउस को जब देख रहे हैं तो ऐसे में बुध की ही राशि वहाँ भी है, तो ऐसे में बुध का जो प्लेसमेंट आपके चार्ट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही ऐसा शनि आपको धीरे धीरे ही धन का फ्लो लेकर आएगा, आपको धीरे धीरे ही वेल्थ एक्युमुलेट करवाएगा। आपको शनि की दशा के दौरान कोई धन संबंधी या प्रॉपर्टी संबंधी फायदा शनि दे सकते हैं। इसके अलावा आपकी वाणी पर थोड़ा सा नकारात्मक प्रभाव अवश्य रहेगा, जिससे आपकी वाणी ज़्यादा सटीक होगी और थोड़ी तीखी वाणी हो सकती है, दूसरों को काफ़ी बुरी लग सकती है। अब देखिए डिपेंड करता है शनि की दशा आपको आती कब है। जैसे कोई जातक ऐसा हो जिसको शनि की दशा बहुत अर्ली एज में आ जाती है, जब आप एक स्टूडेंट के रूप में होते हैं, स्कूल या कॉलेज में पढ़ रहे होते हैं, उस समय आती है, तो इस समय आप उतना बेटर लाभ शनि की दशा का नहीं उठा सकते। इस समय आपको आपको स्टडी में दिक्कत आएगी, आपको मेमोरी से रिलेटेड इश्यूज आएंगे, आपको विश्लेषण से रिलेटेड दिक्कत आएगी, तो एनालिसिस नहीं कर सकेंगे। इसके अलावा ऐसा शनि आपके माइंड को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करेगा, माइंड से आपको काफ़ी डिले कर देगा। और फिर हो सकता है किसी जातक को मिड एज में ऐसी दशा आ रही हो, मिड एज में ऐसी दशा आती हो तो शुरुआत में दशा के स्टार्टिंग में निर्णय लेना काफ़ी कठिन हो जाएगा, बहुत सोच सोच कर, बहुत ही समझ कर आप निर्णय लेने वाले होंगे। लेकिन जैसे जैसे आप परिपक्व होते जाएंगे और शनि की दशा आगे बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे शनि आपके लिए ज़्यादा फेवरेबल होता जाएगा। मिड एज में ऐसी दशा आ रही है तो निश्चित रूप से आप वेल्थ एक्युमुलेशन कर पाएंगे, धन ज़्यादा से ज़्यादा अर्जित कर पाएंगे, लेकिन ये जो प्रक्रिया है वो काफ़ी स्लो चलने वाली है।
फिर हम अगर देखें मिड एज में अगर ऐसी दशा हो तो संतान के साथ उतना ज़्यादा अटैचमेंट कभी कभी नहीं रहता, हालांकि आप संतान को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस ज़रूर रहते हो। इसके अलावा ज़्यादातर शनि की ये दशा आपको मिड एज में प्रैक्टिकलिटी पर ज़्यादा फोकस करने के लिए प्रेरित करेगी, जहाँ पर फालतू की भावनाएं नहीं हैं, जहाँ पर एक दूसरे के साथ कोई अटैचमेंट नहीं है, आप वास्तव में जीवन को प्रैक्टिकल नज़रिए से देखेंगे। इसके बाद हो सकता है आपको बहुत लेटर एज में, ओल्ड एज में ऐसी दशा आ रही हो तो आपके माइंड को थोड़ा प्रभावित करेगी, धन लाभ अच्छा देगी, साथ ही साथ फैमिली के साथ आपको समय बिताने को मिलेगा। शनि का ये प्लेसमेंट जब भी ओल्ड एज में दशा आती है तो उस समय निर्णय लेना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, सोचना समझना, कैलकुलेशन करना, ये सब काम थोड़े मुश्किल हो जाते हैं। तो इस लेवल पर थोड़ी सी आपको चुनौतियाँ भी आ सकती हैं। ये कुछ परिणाम रहेंगे जब भी शनि आपके पंचम भाव में स्थित हों और शनि की महादशा आप लोगों को आ रही है।